गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, हाव आर यू, हिंदी की ओनलाइन क्लासिज में आपका स्वागत है हम भी छोटी लड़की की तरह सबर करते छ्वेट जी ने रोटी में सिक्का क्यों डाला होगा वह सब बच्चों की प्रिक्षा लेना चाहते थे लड़की ने सिक्का क्यों नहीं रखा क्योंकि वह लागची नहीं थी तर में सही निशान लगाईए लड़की को रोटी में क्या मिला लड़की को क्या मिला था हमने लेसन में क्या पढ़ा था लड़की को रोटी में मिला सोनने का सिख्का सबर का फल कैसा होता है सबर का फल कैसा होता है मीठा व्यपारी नेक्स्ट देखे प्रश्णों के उत्तर लिखे व्यपारी ने क्या गोशना की? व्यपारी ने गोशना की कि वह आज शहर के बच्चों को अपने घर के आंगन में रोटियां बांटे नेक्स्ट एक है बच्चे धका मुकी क्यों कर रहे थे? बच्चे बड़ी रोटी लेने के लालच में धका मुकी कर रहे थे नेक्स्ट है सेट ने लड़की को अपनी धरम पुत्री क्यों बनाया? लड़की की बातों से प्रभावित होकर सेट ने लड़की को अपनी धरम पुत्री बना लिया सबर का फल कैसा होता है सबर का फल मिठा होता है यह बच्चों आप लिख सकते हो नेक्स्ट है पढ़िये समझिये और लिखिये अंत अंत आधे नय को हम बिंदी से भी लिख सकते हैं अंद अंद, चंदर, चंदर, बंदर, संदर, संदर, हसना, हसना, अब चंदर बिंदू लगाने हैं इन शब्दों पे, तो चंदर बिंदू लगाने से क्या बनेगा, आंगर, आंगर, पा, पाम, गा, गाम, नेस्ट है, दिये गए शब्दों में एक अक्षर आगे और एक अक आगे जोड़ा तो क्या बन गया? अकल. मैं पीछे जोड़ा तो क्या बन गया? कलम. ऐसे ही हम लगाएंगे शिष्ट, अशिष्ट, शिष्ट, शिष्टा चार. हल, चहल, इंडिक बलत. इस नहीं शब्दों में एक अक्षर आगे और एक अक्षर पीछे जोड़कर कोई नई शब्द बनाएं. जैसे कल, अकल, कलम, कलम. शिष्ट, अशिष्ट, शिष्टा चार. हल, चहल, हल, चल. दिये गई शब्दों में व्यक्टि के नाम पर गोला तथा स्थान के नाम पर चोकोर बनाएं. रोहन, ये व्यक्टि का नाम है, तो इस पे हम क्या लगाएंगे? गोला, सेट जी, ये भी व्यक्टि का नाम है. आगरा, अब ये है, स्थान का नाम, तो इस पे हम चोकोर लगाएंगे. पारक, पारक भी स्थान है, चोकोर लगाएंगे. कुतुम मिना, कुतुम मिना भी स्थान है, चो कोर लगाएंगे, लड़की लड़की पे गोला लगाएंगे, दिल्ली दिल्ली पे चो कोर लगाएंगे, नेहा नेहा नाम है, तो हम गोला लगाएंगे, व्यपारी व्यपारी भी हम नाम है, गोला लगाएंगे, ये था बच्च stay home, stay safe.